इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, जब आप किसी को कॉल करने की कोशिश करते हैं तो आपको इस तरीके से दिखाता है, जिसमें लिखा है can not place a call as another outgoing call is already dialling. तो इसका क्या मतलब है, हमारी कॉल क्यों नहीं लग रही, वो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए, ये जो प्रॉब्लम है वो मेनली उस समय आती है जब आप एक साथ दो कॉल करने की कोशिश करोगे, तो उस केस में आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है, आने वाली है। ठीक है, यहाँ पर क्या लिखा है, can not place a call as another outgoing call is already running का मतलब ये होगा कि आपकी एक ऑलरेडी कॉल चल रही है और आप उसी वक्त जो है उस कॉल को भी ऑन करना रखना चाहते हैं और उसी वक्त दूसरी कॉल भी करना चाहते हैं। ठीक है, तो उस केस में आप जो है इस तरह से नहीं कर सकते। बेसिकली सभी फ़ोन में इस तरह से नहीं होता है, बट अगर आपको इस तरीके से दिखाता है तो उस केस में आप जो है क्या करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो उस केस में आपको अपने जो भी पहली कॉल चल रही है जहाँ पर आप बात कर रहे हैं फर्स्ट वाली कॉल, तो उसे आपको पहले जो है होल्ड पर रखना है और उसी कॉल से आपको जो है दूसरी कॉल लगानी होती है। ठीक है, बट हम करते हैं कि उस कॉल को तो ऑन रखते ही रखते हैं और दूसरी कॉल को भी मतलब डायरेक्टली कीपैड में या फिर आते मतलब डायलर ट्यून में आते हैं और वहाँ से डायरेक्टली दूसरी कॉल करने की कोशिश करते हैं, तो वहाँ से हमें वो कॉल नहीं करनी होती है। जो भी हमें कॉल आई होती है वही से हमें पहली वाली कॉल को जो है होल्ड पर रखना होता है और दूसरी कॉल लगानी होती है। ठीक है, आ, सभी फ़ोन में इस तरह की सेटिंग नहीं होती है। किसी ज़्यादातर फ़ोन में आप जो है एक साथ दो कॉल्स लगा सकते हैं। जैसे आप दूसरी कॉल लगाते हैं पहली कॉल ऑटोमेटिकली होल्ड पर पड़ जाती है। बट किसी किसी डिवाइस में प्रॉब्लम आती है, अगर आप जब तक पहली कॉल को होल्ड पर नहीं रखोगे तब तक आपको दूसरी कॉल जो है लगाने का ऑप्शन नहीं दिया जाता या फिर दूसरी कॉल आप नहीं लगा सकते। ठीक है, तो उस केस में एक तो आप पहली वाली कॉल को बंद कर दीजिएगा एंड दूसरी कॉल आप जो करना चाहिए उससे करिए, या फिर जो आप फर्स्ट कॉल कर चुके हैं कर रहे हैं उसके ऊपर आप जो बात कर रहे हैं उसे आप होल्ड पर लगा दीजिए और वहीं से आप जो है दूसरी कॉल कीजिएगा। इससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी और आप एक साथ दो कॉल भी कर पाएंगे। देन आप जो है होल्ड को निकाल कर एक साथ जो है कांटेक्ट वगैरह कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।